शहर के अंबा माता थाना क्षेत्र के महाकाल चौराहे पर गत 31 अक्टूबर को महाकाल के दर्शन करने गए कानपुर के रहने वाले रमेश दर्जी को एक कचरे से भरे ऑटो ने टक्कर मार दी। इसके बाद रमेश को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाया गया, लेकिन अस्पताल में इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। रमेश की मौत के एक महीने बीस दिन बीत जाने के बाद भी पुलिस द्वारा कोई कार्रवाई नहीं किए जाने के बाद से उसके परिजन एएसपी ऑफिस सहित पुलिस थाने के चक्कर लगाने को मजबूर हो गए। मृतक के परिजन विगत डेढ़ महीने से एसपी ऑफिस सहित कई बार पुलिस थाने के चक्कर लगा चुके हैं और कार्रवाई की गुहार लगा रहे हैं। मृतक के बेटे मुकेश टेलर ने बताया कि उसके पिता 31 अक्टूबर को भगवान महाकाल के दर्शन करने गए थे। उसी दौरान एक कचरे से भरे ऑटो टिपर ने उन्हें टक्कर मार दी। मुकेश ने बताया कि उसने अपने स्तर पर ही आसपास के सीसीटीवी फुटेज निकलवाए तो सामने आया कि एक कचरे का ऑटो जो या तो नगर निगम का या यूआईटी का था, जिसके द्वारा उसके पिता को टक्कर मारी गई। मुकेश के मुताबिक उसने सीसीटीवी कैमरे के फुटेज भी पुलिस को मुहैया करवा दिए, लेकिन बावजूद इसके भी पुलिस द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की गई, जिसके बाद पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन सौंप कर जल्द कार्रवाई की मांग की गई है। रमेश की मौत के एक महीने बीस दिन बीत जाने के बाद भी पुलिस द्वारा कोई कार्रवाई नहीं किए जाने के बाद से उसके परिजन एसपी ऑफिस सहित पुलिस थाने के चक्कर लगाने को मजबूर हो गए हैं।
मेरा नाम माया टेलर है और ये मेरे हस्बैंड है। मेरे ससुर जी की डेथ हो गई है और एक महीना बीस दिन हो गए ये थाने के रोज चक्कर काट रहे हैं और वहाँ से पुलिस वाले यही जवाब दे रहे हैं, आप दो दिन रुको, पाँच दिन रुको, दस दिन वेट करो। इस तरह से वेट कितने टाइम तक करते रहेंगे? हमें न्याय चाहिए। इसी जगह अगर कोई पैसे वाला होता तो उसका दो चार दिन में काम हो जाता। आज डेढ़ महीने से अगर ये चक्कर काट रहे हैं तो हम भी किराए के घर में रहते हैं, तो किराए के घर में रहेंगे तो ये काम करेंगे या पुलिस थाने के चक्कर ही काटेंगे? अगर इस तरह से थाने के चक्कर काटेंगे हमारा किराया कौन भरेगा और घर का खर्चा कौन चलाएगा? तो मुझे यही है कि न्याय चाहिए पुलिस वालों की तरफ से, या तो वो कोई कार्रवाई करे और नहीं करे तो हम आगे न्यायालय तक जाएंगे।
उसमें साफ नजर आ रहा है ऑटो। मैं मुकेश टेलर, पिता रमेश चंद्र, कानपुर खेड़ा। मेरे पापा का इकतीस अगस्त इकतीस अक्टूबर को महाकालेश्वर चौराहे पे एक्सीडेंट हो गया था। उसमें साफ उसमें मैंने एक तारीख को उनकी रिपोर्ट दर्ज कराई थी, एक नवंबर को। और इकतीस को एक्सीडेंट जब हुआ था उसके बाद में पुलिस वाली गाड़ी उनकी जीप में उनको पापा को लेके और इमरजेंसी महाराणा उपपाल चिकित्सालय थी। उसके बाद में हमारे पास फ़ोन आया था पुलिस वालों का कि आपके पापा ही हैं क्या? फिर हमारे पापा का ही पता चला, फिर हम वहाँ पे पहुँचे थे इमरजेंसी हॉस्पिटल। उसके बाद में पापा का उपचार चला और एक तारीख को हमने रिपोर्ट दर्ज कराई थी और दो तारीख को मेरे पापा की मृत्यु हो गई थी। ऑटो फिर बाद में मैंने पता चला तो सीसीटीवी फोटोज में और वीडियोज़ में मुझे पता चला कि जो कचरे एकत्रित करता है, चाहे वो नगर निगम का हो चाहे यूआईटी का हो, मुझे नहीं पता है, बट वो उसमें साफ दिख रहा है कि कचरे वाला ऑटो है और जिसने मेरे पापा को बुरी कदर से एक्सीडेंट किया सुबह सवा छः बजे करीबन।
अब आप क्या चाहते हैं यहाँ आए हैं तो?
मेरे को करीबन एक महीना बीस इक्कीस दिन हो गया, मुझे पुलिस प्रशासन से और अम्बा माता थाने से मुझे अभी तक कोई भी हेल्प नहीं मिली और मुझे गुमराह कर रहे हैं बार बार और बोल रहे हैं कि आपकी कार्रवाई चल रही है, कार्रवाई चल रही है। मुझे अभी तक वहाँ से कोई सपोर्ट नहीं मिला है। मैं चाहता हूँ कि मुझे मेरा न्याय मिले और मुझे मेरी समस्या का समाधान हो मेरी।